क्या कन्हैया कुमार पलट देंगे बाजी? मनोज तिवारी के खिलाफ ही टिकट क्यों? उत्तर पूर्वी दिल्ली सीट पर कांग्रेस की क्या है रणनीति? दिल्ली की उत्तर पूर्वी सीट पर अब मुकाबला बेहद तगड़ा हो गया है। साथ ही लोकसभा चुनाव को लेकर ये सीट अब हाई प्रोफाइल भी बन गया है, क्योंकि यहां से BJP के मौजूदा सांसद मनोज तिवारी तो चुनाव मैदान में हैं ही। कांग्रेस की तरफ से कन्हैया कुमार ने अब इस सीट से ताल ठोक दिया है। कांग्रेस का दिल्ली के उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में कन्हैया कुमार को उतारने के बाद से अब चर्चा तेज है कि आखिर पार्टी की ऐसी क्या रणनीति है जिसकी वजह से तिवारी और कुमार में मुकाबला कराया जा रहा है। चर्चा तेज है कि दिल्ली की इस हाई प्रोफाइल सीट से कन्हैया कुमार को चुनाव मैदान में उतारा जाना कांग्रेस की तगड़ी रणनीति का हिस्सा है। कहा यह भी जा रहा है कि मनोज तिवारी के खिलाफ कन्हैया कुमार को उतारने का कांग्रेस का मकसद है कि वह दिल्ली के चुनाव में चर्चा में बने रहें, क्योंकि कन्हैया कुमार आज की तारीख में एक फेमस फेस बन चुके हैं। कांग्रेस की यह रणनीति शायद सफल होनी शुरू भी हो चुकी है, क्योंकि BJP ने कन्हैया की अतीत वाले विवादों का चुनावी मुद्दा बनाना शुरू भी कर दिया है। कांग्रेस की रणनीति यहीं खत्म नहीं हो जाती है। राजनीति के जानकारों की माने तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने उत्तर पूर्वी सीट को लेकर तगड़ी प्लानिंग की है। The Indian express में सूत्रों के हवाले से ये रिपोर्ट किया गया है कि आम आदमी पार्टी ने एक वक्त पर खुद ही कन्हैया को अपनी पार्टी में शामिल करने पर बेहद गंभीरता से विचार किया था। आम आदमी पार्टी का यह मानना है कि अगर कांग्रेस कन्हैया कुमार का इस्तेमाल सही तरीके से कर लेती है तो ऐसी स्थिति में उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट पर कांग्रेस को काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल सकता है। इसके पीछे की वजह भी बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि कन्हैया कुमार की सबसे बड़ी खासियत उनकी स्पीच है, साथ ही वो एक पढ़े लिखे नेता भी हैं। इतना ही नहीं, जिस मनोज तिवारी के खिलाफ कांग्रेस ने उन्हें उतारा है उसके पीछे पूर्वांचली चेहरा वाली रणनीति भी है। गौरतलब है, मनोज तिवारी भी पूर्वांचल से आते हैं और कन्हैया कुमार भी एक पूर्वांचली चेहरा हैं। हालांकि कांग्रेस की तरफ से अपने खिलाफ कन्हैया कुमार का नाम फाइनल होते ही मनोज तिवारी थोड़े बौखलाए तो जरूर नजर आए। मनोज तिवारी ने कन्हैया को राजनीतिक पर्यटक कह दिया, लेकिन शायद वो ये भूल गए कि वो भी दिल्ली वाले तो हैं नहीं, तो फिर उस हिसाब से वो क्या हुए। वहीं BJP ने कन्हैया के नाम का ऐलान होते ही 5 लाख वोटों से हराने की भी बात कह डाली। अब आप ही सोचिए, क्या कन्हैया कुमार को चुनावी मैदान में अपने सामने देख मनोज तिवारी की कुर्सी डगमगाती दिख रही है? क्योंकि अगर एक वक्ता और मजबूत नेता को लेकर दोनों में तुलना की जाए तो कन्हैया कुमार मनोज तिवारी से क्या भारी नहीं पड़ते।
और तो और मनोज तिवारी आज सांसद मोदी लहर के दम पर हैं, लेकिन जब एक ही सीट से दो पूर्वांचली नेता, वो भी कन्हैया कुमार जैसा गंभीर नेता चुनाव मैदान में हो, तब वोटर्स ये सोचने को मजबूर तो होंगे ही कि दोनों में से किसको चुना जाए। बहरहाल अब दिल्ली की उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट पर कांग्रेस ने कन्हैया कुमार का नाम का ऐसा दांव खेला है जिससे शायद न केवल मनोज तिवारी बल्कि BJP को भी अपनी ताकत ज़्यादा लगानी होगी। नतीजा क्या होगा 4 जून को पता चलेगा। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।